हाई फ्रेंड्स मैं परंदर खारी फ्रेंड्स आज की है हमारी है मुझसते जाई कुले जी की वीडियो रेकमेंडेशन है जिन्होंने मुझसे सन 1961 की एक गज़व की गेम के पर वीडियो बनाने के लिए का तब बहुत टॉफ गेम लियुनर्ड स्टाइन वर्सिज एफम गेल ठीक है डिवलोप्मेंट पर ध्यान है दोनों के लाड़ी होगा बिशप ए सेवन देन रुकाया ए वन स्क्वार पर अपने पॉन पर डिफेंस कर लिया गया है देन हुआ बी फोर बिशप आया बी थ्री स्क्वार पर और इसके बाद यहां ब्लैक को ने कैसल किया c3 हुआ d6 h3 हुआ ताकि बिशप आकर यहां इस नाइट को फिल न करे नाइट d7 देन हुआ d4 नाइट b6 देन नाइट b जोस तो d2 बिशप आया f6 स्क्वार पर देन नाइट f1 रुक e8 देन नाइट गया g3 स्क्वार पर g6 बिशप h6 और फ्रैंस गेम की यही खासियत रह यह bishop बहुत annoying रहने वाला है black के लिए, किस तरह से आप देखिएगा, bishop b7 from black side, then queen गई d2 square पर bishop पर हो चुका है, defense knight a5 और यहां light square bishop को disturb करने के तयारी, लिएक इसकी destination c2 square ही थी, knight attack goes to c4 और यहां queen को disturb करने के तयारी है, queen के लिए obvious move बता है c1 square पर जाने का, then knight d7, b3 और knight को allowed नहीं किया जा सकता, इतने advance position में, तो यह knight यह है, वापस b6 square पर, then queen गई b2 square पर, वापस अपनी सेगाए पर आ चुकी है, e takes d4, c takes d4, then c5, connections अभी करने की कोशिश है, center को free कराने की, rook at a goes to d1, और मेरे ख्याल से white हो चुका है, development के मामले में, बिल्कुल perfectly complete black के पास, then bishop आया, b1 square पर, c takes d4, knight takes d4, then rook आया, c5 square पर, friends, rook की position काफ इंटरस्टिंग हो जाती है, और यहां से रुक कैसे move करेगा, देखते हैं, रुक आया, e3 square पर, from white side और, white ने भी यहां, अपने रुक को काफी जादा strong करते ही चले जाएंगे, मेरे ख्याल से, आगे देखते हैं क्या होगा, क्विन गई, a8 square पर, क्या यहां क्विन बिशप की बैटरी किसी तरह की problems create करेगी, क्योंकि रुक भी है, यहां target में, शैद करेगी, लेकिन knight f3, बहले safety, knight वापस आया है, और, pawn को लेने की तयारी है, exactly है, knight c8, pawn पर defense होगी, आपने knight से, और knight को improve करने की भी यहां तयारी है, मैं मेरी ख्यान से, knight h2, then bishop गया h8 square पर, क्योंकि white का knight कहां जाएगा, यह बताने की मुझे बहुत ज़्यादा जूरूद है, knight g4, obvious है, bishop इसलिए हटा है, knight e5, knight actions, करना ही पढ़ेंगे, विसे तो, knight tex e5, और friends, यहां आप care करना चाहिए, bishop tex e5, ठीक थाक option है, मैं क्यों कहा सकता हूँ, ठीक, यहां, fm ने, rook tex e5 की option को चुना, और, rook bishop की battery, बिल्कुल strong तेयार होगी है, pawn पर pressure ज़रूर बन रहा है, लेकिन, rook c3, और, rook c3 square पर जाने के बाद, इस rook के अगली destination क्या होने वाली है, यहां पर 7 तरे, और, उसके बाद, थोड़े बहुत issues, might be, हो सकते है लेकिन, rook e5 goes to e7 पहले, यहां पर black ने किया, black की position की मैं थोड़ा बहुत cramped ball हूँगा, इसादों ने, rook c1, rook वापस अपने घर आ गया, bishop आया e5 square पर, और, यहां knight को might be लेने की तैयारी हो सकते है, लेकिन, उससे पहले white अपने इस f pawn को आगे push करके, bishop को वापस भगाने के गया वो f6 square पर, then act upon एक कदम और आगे push हो गया है, और, यहां exactly, बिल्कुल, वही threat, castled structure को पूरी तदल से disturb करने की तैयारी है, लेकिन, उससे पहले move है, fm का, उन्होंने यहां, अपने bishop कुलिया e5 square पर, और, knight को target लगाने की कोशिश है, तो, बिशप f4, बिल्कुल, bishop actions कर या अगर आपको करने है, तो, लेकिन, यहां, fm galer ने, पहले एक check दी, अपनी दूर रखी हुई, queen a7 check, और, इस check से, बचने के लिए, ओविस है, king को h2 square पर लेकर जाओ, लेकिन, knight, ठीक है, knight के साथ भी, और, friends, यहां इस point पर, मैं अक्सर कहता हूँ कि, जैसे मैं पूरी e6 square पर जाने के पार, white को मौका मिला, stein को मौका मिला, bishop actions करने का, bishop tix e5, rook tix e5, pawn पर, ठीक, अब इतना issue नहीं है, queen गई h6 square पर, और, friends, यहां, अब इस game में grip हो चुकी है, तयार, white अब क्या threat दे रहा है, f pawn को आगे push करो, checkmate कर दो, बिल्कुल, simple है, तो, king h8 के option को पहले ह ही, यहां पर black मिला, और, जैसे ही, उन्हें, यहां, मौका मिलेगा, rook f8, होगा ही, होगा, खेर, rook f1 के option को पहले, यहां, white में चुका, और, मेरे ख्याल से, अब क्या इरादा है, देखे, white का, बिल्कुल, obvious है, कि, यहां, pawn से, pawn लिया जाएगा, और, rook को, को, कोशिश की जा कर, इस check meeting threat को तयार किया जाए, तो black के पास क्या options है, रुख जी, यह, अच्छी option है, क्योंकि, एफटेक, z6, एफटेक, z6, रुख टेक, z6 हो जाएगा, वो, पहुंचे जाही नहीं जाएगा, घर, यहां, खेला गया, d5 का, और, बिल्कुल, यह question होगा, यह, मैं कहूंग जाए, क्योंकि, चेक मेटिंग अटेक पे यहां आपको clear नजार आ रहा हुगा, तो एक option है, क्योंकि करावाने की, अगर की जाएं तो अच्छी option हो सकती है, जैसे कि, अगर यहां, जी, टेक्स, f5, खेला जाए, तो बहतर होता, क्योंकि, अगर हम यहां से इस game को आगे जाए, जाए, अब ब्लैक क्या करेगा, इस action sacrifice को accept करेगा, बिशव टेक्स, c6, लेकिन उसके बाद होगा, बिशव टेक्स, f5, और यहां पर होगी, यह चेक मेट की threat, रुक टेक्स, f5, देन नाइट, xf5, obvious move है, ओके, ऐसा करने के बाद, यह king unprotected है, तो चेक देने की option बन होगा न, d6 करने के बाद, quintex d6 forcefully, नहीं कोई नहीं चल जाएगी, care friends, यह सारी मेरी calculations है, आप इन पर ध्यान मत दीजेगा, क्योंकि बीच में और बहुत कुछ खिले जा सकता है, जो मेरे दिवाब का अभी फिलादा रहा था, care, यहां देखते हैं जो इस game में हुआदा, fm gallon decided कि वो अपनी queen को लेकर जाएंगे, e3 square पर, और queen actions की कोशिश करेंगे, मेरे ख्याल से black की game में problem ही यह रही, कि उनके काफी major pieces, specially queen board के corner में रखे रही बहुत देर तक, और knight board के center से दूर रहा, तो number of pieces जो participate कर रहे थे active game में, वो black के पास obviously कम है, तो problem अब face करने पड रही है queen actions जरुत क्या करने की, वितनी अच्छी position से, क्यों अच्छी position है, फिर queen गई पहले h4 square पर और आप यहां bishop pawn और पूरी लड़ाई देख सकते हैं, bishop takes d5, f takes g6, f takes g6, bishop takes g6 और friends आप क्या बचा जाएं, क्या यह checkmate बची जाए, यहां या इस rook को बचा जाए, best option तो queen को a7 square पर rook तो फिर भी जाता है, यहां से, rook takes e8 हो जाता है, लेकि चलते हैं, गेम पर गेम कोई देखते हैं, यहां कहला गया rook e7, और friends ऐसा होने के बाद यह गेम और week हो जाती है, वो कैसे होती है, यहां हुआ लास्ट मूव था, लेनर्स्टाइन का bishop takes e8, जिस मूव के चलने के कर मैं reason आप यहां देखना चाहें, तो सबसे पहले, rook पर attack है, ठीक है, उसके बाद यह check भी आ रही है, वो भी अपने आपने प्राब्लम है, नाइट फिलहाल undefended है, वो भी एक प्राब्लम है, और rook यहां अलग से परिशान करने के लिए जाने वाला है, तो इन सब प्राब प्राब्लम साथ ही है, प्राब्लम क्या हैंगी, यह knight checkmate कैसे करने पहुंच जाएगा, दो move के बार, वो clear है, तो यहां white, rook टेक सी एट के auction को पहले चुन सकता है, और वैसा है, रुक टेक सी एट अगर किया भी गया तो knight f5, अब या तो अपनी queen बचो, या याने वाली checkmate ब लिए लिए स्टाइन, आपको यहां समझ में आ गया होगा, तो friends, मुझे उमीद है, आप सभी लोग को भी सतेज दाइपो लोजी कि यह recommendation पसंद आई होगी, तो आप लोग इस वीडियो को like और share अपने मित्रों के साथ भी share करे, और अगर आपने अभी थक हमारे इस YouTube चैनल जैसे को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो please subscribe जरूर करें, आपके comments, suggestions को बेहर दिन जा रहेगा, thank you for watching, bye for now.